दोस्तों, Shaadi Ke Samay Ladki Se Kaun Se Sawal Kiye Jaate Hain, क्या आपने कभी सोचा है? नहीं सोचा तो आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर वॉच कीजिएगा। जब भी किसी लड़की की शादी के दिन करीब आते हैं तो उसके दिल में कई तरह की बातें आने लग जाते हैं। वो डरने लगती है, पता नहीं होगा आने वाला समय कैसा होगा और अपने साथ क्या लेकर आने वाला होगा। वहीं जब किसी लड़की को लड़के वाले देखने आते हैं तो लड़की को ये चिंता लगी रहती है कि वो उनसे क्या सवाल करेंगे, क्या वो इन सब सवालों का जवाब दे सकेगी। आज हम अपनी इस वीडियो में आपको ऐसे ही कुछ सवालों के बारे में बताने जा रहे हैं। अगर देखा जाए तो किसी के लिए भी शादी कोई आम बात नहीं होती है, लेकिन फिर भी लड़कियों और ख़ासकर भारतीय लड़कियों के लिए ये कुछ अलग ही है। उनसे दुनिया भर के सवाल पूछे जाते हैं और दुनिया भर की अपेक्षाएँ रखी जाती हैं। तो चलिए जानते हैं उन सवालों के बारे में। नंबर वन, खाना बनाना आता है या नहीं? जब भी शादी की बात चलती है सबसे पहला सवाल यही होता है कि लड़की को खाना बनाना आता है या नहीं। ये सबसे पहली कड़ी है। शादी की बातों की शुरुआत इसी से होती है। सवाल के तरीके अलग-अलग हो सकते हैं। इस एक सवाल को घुमा फिरा के पूछते हैं तो कहीं सीधा भी पूछ लेते हैं, कहीं और ज़्यादा घुमा दिया जाता है इस सवाल को और कहा जाता है कि हमारे लड़के को खाने का बहुत शौक़ है, क्या-क्या बनाना आता है। क्या एक बार ये नहीं सोचा जा सकता कि अगर लड़की ख़राब खाना बनाए या खाना ना बनाए तो भी चलेगा। नंबर टू, साड़ी बांधना आता है या नहीं। इसके अलावा लड़की अगर मॉडर्न है और अभी तक उसने साड़ी नहीं पहनी, लेकिन साड़ी के बाद ऐसा कैसे चलेगा, साड़ी बांधनी तो आनी ही चाहिए। जैसे इसी से गोल्ड मेडल मिलेगा और स्कॉलरशिप मिलेगा। इसके बाद साड़ी बांधने पर पीएचडी करनी होगी और उसके बाद नौकरी भी इसी बात पर मिलेगी कि साड़ी कैसे बांधी जाती है। साथ ही शादी के बाद घर संभालने में भी साड़ी की ज़रूरत पड़ेगी। नंबर तीन, बड़ों से बहस की आदत तो नहीं। ये एक सवाल भी बहुत किट-किट करता है कि क्या लड़की को गुस्सा आता है, ऐसा कैसे चलेगा, अगर उसको गुस्सा आता है तो वो लड़ती भी होगी। ये सवाल सबके सामने आता है। सीधे तौर पर इस सवाल का मतलब तो हमें लगता है कि कहीं इसकी अपनी कोई राय, कोई नज़रिया तो नहीं।
ये तो होता ही है, जो बड़ों ने कह दिया वो मान लो, अपनी राय या अपना नज़रिया तो सामने रखने की ज़रूरत ही नहीं है। नंबर फोर, नौकरी और घर कैसे संभालोगी एक साथ। कुछ लड़कियों के लिए ये सीधा साधा इशारा होता है कि नौकरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, और सादर कुछ लड़कियों के लिए ये ताना होता है कि इतना समय ऑफिस में रहती हो तो घर का काम कब करोगी, अगर नहीं संभाल पाई तो घर बर्बाद कर दोगी, हमारे बेटे को खुश कैसे रखोगी। करियर ऑप्शन पर भी सवाल उठाए जाते हैं। लड़की किसी बोल्ड जॉब में है, मीडिया में काम करती है, पुलिस में है, वकील है, फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ी है, तो यकीनन ये शादी के वक्त बहुत समस्या होती है। नंबर पाँच, वर्जिन हो या नहीं। ये सवाल बहुत अहम होती है और इसका जवाब क्या दिया जाना चाहिए ये भी लोगों को पता ही है। इससे जुड़े कुछ सवाल भी सामने आते हैं, जैसे पति को खुश रख पाओगी या नहीं। ये भी बड़ा अजीब है। लड़की को उम्र भर अपनी सेक्सुअलिटी छुपाने के लिए कहा जाए और फिर अचानक केवल एक दिन में पति को खुश करने की कला में वो माहिर हो। आखिर शादी है, ये तो होना ही है। लेकिन यकीन मानिए, ये जो सवाल है ना लड़कियों के कैरेक्टर को जज करने का, ये एक बहुत अहम सवाल है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको अच्छी जानकारी दी है। अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में आप शेयर करें। व्हाट्सएप, फेसबुक, जिस भी माध्यम से आप शेयर कर सकते हैं शेयर कर दीजिए। और ऐसी ही जानकारियाँ, इंटरेस्टिंग जानकारियाँ आगे भी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए। और यदि आप मुझे खबरी या फेसबुक पर देख रहे हैं या सुन रहे हैं तो वहाँ भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं।